क्रिकेट के भगवान सचन तेंदुलकर वल्कब जीतने के बाद जिसके लिए पूरी टीम ने गाया था तुझ में रब दिखता है जिसके पिछ पर आते ही सचन सचन के नारो से स्टेडियम गूंज उठता है क्रिकेट का वही भगवान अब महराश्व की नई-नई ठाकरे सरकार के लिए बेमानी हो गया है ऐसा तो है नहीं कि सचन तेंदुलकर ने क्रिकेट खेलना बन किया तो उनके फैंस ने उन्हें याद करना बन कर दिया उनके फैंस सचन को आज भी खेल के मैदान में मिस करते हैं पर शायट ठाकरे सरकार के सरता जुद्धफ ठाकरे ये बात नहीं समझते उनके लिए तो सचन से भी बढ़कर है पुत्रम हो क्योंकि वो बेटा ही तो है जिसकी बदौलत सत्ता की ललक ठाकरे परिवार के भीतर तक पहुची पिता बाल ठाकरे ने तो कभी सत्ता और कुर्सी का मोह तक नहीं पाला ना पालना सिखाया लेकिन तीसरी पीड़ी ने ठाकरे परिवार का इतिहास बदल दिया सत्ता हासिल की तो फैसले भी मर्दी के ही होंगे ठाकरे जी को लगा कि ये सचन वचन क्रिकेट के भगवान अब पुरानी बात हो चली है इसलिए इनकी सुरक्षा हटा देनी चाहिए और उनके बदले अपने लाडले लल्ला को दिलवा दी जट सुरक्षा याने जुस बेटे को विधायक बने अभी 6 महने भी नहीं हुए उसे शरत पवार सरी की सुरक्षा दी जा रही है और अर्से से क्रिकेट के भगवान बन कर लोगों की दिलों पर राज करने वाले सचन तेंदुलकर की जेट श्रेणी की सुरक्षा वापस पे लिगई है अब सचन के फैन्स ही बताएंगे कि ये पैसला सही है या गलत